द्रॉप यर में मैंने बायोम के टारगेट पैच मेड मिशन लिया था बायोम है सिर्फ मेडिकल प्रिपरेशन का संस्थान परंपरा को कायम रखते हुए जारकन के इतिहास में पहली बार नीट यूजी में 700 माक्स पार तो अपने डॉक्टर बनने का सपना पूरा करें बायोम के साथ बायोम की नू और नगराटूली राची राज़त के नेताओं ने टुम्री में ओवेसी के दोरे का कोई भी प्रभाव नहीं होने का दावा किया है यूजी राज़त के प्रदेश अदेब श्रंजन कुमार ने कहा है कि अवेसी का कोई फैक्टर नहीं है और मुस्लिम मतदाता उनके चासे में नहीं आने वाला है हमारे अलपसंख्यक भाई लोग सब समझ चुके हैं कि अवेसी के चकर में आने से कितना उनको घटा हुआ है वेसी के चकर में पढ़ने के बाद ही यहां मोदीजी के नित्युत्य में सरकार बनी है और लगतार अलपसंख्यक पे हमला हो रहा है अलपसंख्यकों को लगतार समाजिक न्याय के ततो जो भी है देश में बाटने का काम किया जा रहा है अब हमारे अलवसंख्यक भाई इतना चलाक हो गए है कि वो वैसी के चकर में नहीं आएंगे और जहां तक डूमरी का सवाल है डूमरी में हमारे महागडवन्दन के परतियासी बेवी देवी जी जो जेमेम से लड़ रहे है उचुनाव जितना उनका सुनस्चित हो गया है इसलिए कि वहाँ कोई लड़ाई में है नहीं आजशुका केंडेट है उसके लिए कोई काह सुचेगा भे उनको अल्रेडी मंत्री है अब हमारे जो पूर्व मंत्री स्वरगे जगनात जी थे जिनको टाइगर के नाम से जाना जाता था लोगों के बीच के हैं उनके सुख दुख में हमेशा साथ रहे हैं उनको सची सदार्जली तभी होगी जब उनको वहाँ की मत्दाताओं ने जीत देकर बेवी देवी को विधान सवाब पहुचाएगी इसलिए वहाँ उनका जीत सुनस्चित है वहाँ के लिए कोई ओवई मंदन केता तुहां चुना हो रहा है वह वैसी के आने से कोई फर पिछले पर भी तो वैसी आये थे कितना भोटला है वो तो पूरा अलोबर वो तो दलाल है भारतिय जनता पाटी का इसलिए उनके आने से जाने से कोई फरक नहीं पड़ेगा और जितने अलसंख्यक लोग है उनके बाकावे में नहीं आएंगे और जो यहां काम हो रहा है जारखन में उस काम के नाम पर भोट होगा और वहां बेबी दिभी हजारों मतों से वहां जीतेगी मिनी लंदन मैक लुसकी गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लमों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन जब दूरती है आस, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने, मुमोरता है जबाना, जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिक निस्सा, देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्ता.